बड़े बड़े घटनाक्रम में जो लोग हैं वो सब हाई कास्ट क्यों? अब ये ज्यादातर कहते हैं ज्यादातर कहते हैं ज्यादातर कहते हैं कि नब्बे परसेंट ओबीसी समाज का आता है।
एक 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 बात बताइए, चलो अब किसी अब किसी सवाल अब किसी सवाल सवाल नहीं नहीं सवाल तुम्हारा सवाल तुम्हारा नहीं, तुम पत्रकार हो थोड़ी देर के लिए, मैं जवाब दे रहा हूँ।
चलो सबसे प्रबुद्ध समाज, अब मैं आपको कह रहा हूँ सबसे प्रबुद्ध समाज, सुनो नहीं नहीं सुन लो, मैं मैं हाँ कोई बात नहीं।
सवाल तुम्हारा, जवाब मेरा। तुम कह रहे हो कि यहाँ पे अत्याचार, यहाँ पे भी सवर्ण, यहाँ पे भी सब ऊंची जाति के हैं। एक बात बताइए, देश में जब अन्याय अत्याचार होगा, कोई बलात्कार करेगा, बेरोजगारों में लाठियां बरसाई जाएंगी और बलात्कार करने वाले को जब फूलमाला से स्वागत होगा, मिठाइयाँ बांटी जाएंगी, तो क्या करेंगे लोग? नमस्कार, जय भीम। मैं ब्रजमोहन इस वक्त हूँ दिल्ली जंतर मंतर पर। आज यहाँ पर ओबीसी महासभा द्वारा बहुत ही बड़ा प्रोटेस्ट किया जा रहा है मोदी सरकार के खिलाफ। उनकी क्या मांग है, उनसे बात करेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद रफ़ीक मेरा नाम है, दिल्ली प्रदेश ओबीसी महासभा का उपाध्यक्ष हूँ।
जी, तो क्या पूरा मामला?
मामला देखो, हमारी जो मुख्य मांगे हैं, एक तो S C S T O B C पे जो अत्याचार हो रहे हैं उन पे सबसे पहली मांग हमारी जातिवार जनगणना है।
हम्म
भारत जब आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद अभी तक पचहत्तर साल हो गए आज़ादी का, अमृत महोत्सव भी मन गया, जातिवार जनगणना नहीं कराई। और देखो सबसे बड़ी बात, जाति में बांटा किसने, वही नहीं करा रहे।
हम्म
और आप शुरू से ले लो, गुलाम वंश से ज़्यादातर हिस्ट्री स्टार्ट हुई है। गुलाम वंश, बाबर वाला आया, ये मुगल आए, लोधी वंश बीच में आया, जितने ही वंश आए आप शुरू से ले लो आज तक कभी हिंदू खतरे में नहीं था।
अच्छा,
और उनने ही जाति हमें बताई कि तुम ये हो, तुम ये हो, तुम वो हो, मसल के रख दिया कि तुम शूद्री हो बस।
हम्म हम्म
अब वो बात अलग है, कहीं मामला फंस जाता है तो उसमें कह देते कुछ हमारे ही शूद्र चले जाते कि हम ओबीसी मतलब हम हम हिंदू हैं, वो हो जाते हैं। ये सब चीज़ें उन्होंने ही बांट कराई, उन्होंने शुरू से ही राज किया और वो शुरू से ही, और उनने उसमें से भी दस परसेंट आर्थिक आरक्षण उनने खुद ले लिया।
हम्म
हमारी जो मांगे मुख्य यही है कि ओबीसी समाज की पहले तो जनगणना कराओ।
तो आ, आप तो मुस्लिम कम्युनिटी से हैं शायद, तो तो आपको क्या इन चक्कर में पड़ना?
हाँ हाँ बिल्कुल,
आप तो
मैं मैं बता रहा हूँ, देखो चक्कर में नहीं पड़े थे तब तक लोग अलग नहीं थे, वो मुस्लिम थे, ये बघेल हो गए, ये पाल हो गए, वो लोधी हो गए, वो कुशवाहा हो गए, आप मौर्य हो गए, आप मंसूरी हो गए, आप ढिकाने हो गए। अब जहाँ लफड़ा आता है तो वहाँ कर दिया। जब सब एक साथ आए, मध्य प्रदेश से इसकी शुरुआत हुई ओबीसी महासभा की, मध्य प्रदेश से शुरुआत हुई, ग्वालियर में ही ऑफिस है इसका रजिस्टर्ड। जब वहाँ सब इकट्ठे हुए पहली बार मध्य प्रदेश की सरकार ने, अभी जब चुनाव हुआ, पंचायत का चुनाव हुआ, नगर पालिका हुआ, उनने उसमें कोई आरक्षण नहीं दिया, आरक्षण नहीं दिया। ओबीसी महासभा अपने दम पे चुनाव लड़ी। जब चुनाव लड़ी तो हमारे उसमें ओबीसी महासभा को जयस के समर्थित एक सौ उनतीस जिला पंचायत सदस्य जीत के आए, जनपद सदस्य बहुत ज़्यादा जीत गया, आठ सौ या हज़ार के करीब कुछ जीत गया है।
हम्म हम्म
तो ये ओबीसी महासभा ने जब लोगों को समझाया कि जो जाति में बटे हुए थे, हमारा यही कहना जाति तोड़ो समाज जोड़ो।
हम्म
लेकिन सबसे ज़्यादा आप जितने बड़े बड़े अत्याचार देख रहे होंगे, बड़े बड़े अत्याचार हो रहे हैं, मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ मैं बिल्कुल सब जगह जाती, उनने ऐसा पढ़ा दिया सब में जाती।
तो क्या लगता है मुसल मैं जान जानकारी के लिए पूछ रहा हूँ, मुसलमानों में भी जातियाँ होती हैं, मतलब हर जगह जाति हम। हम्म
अब देखो तुम सबसे बड़े बड़े घटनाएं देख लो, हाथरस में हुई, अतरौली अलीगढ़ में हुई लोधी समाज की बेटी के साथ, हाथरस में हुई दलित समाज की बेटी के साथ, दिल्ली में कैंट में हुई दलित बेटी के साथ, राजस्थान में घटना हुई इंद्र कुमार मेघवाल दलित समाज के साथ, बंडा में हुई, सागर में, सब कौन।
हम्म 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 हम्म
और इनके जो बड़े बड़े घटनाक्रम में जो लोग हैं वो सब हाई कास्ट क्यों?
हम्म
अभी ये ज़्यादातर कहते हैं ज़्यादातर कहते हैं ज़्यादातर कहते हैं कि नब्बे परसेंट ओबीसी समाज का आता है।
एक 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 बात बताइए, चलो अब किसी
चलो सबसे प्रबुद्ध समाज, अब मैं आपको कह रहा हूँ सबसे प्रबुद्ध समाज, सुनो नहीं नहीं सुन लो, मैं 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 हाँ कोई बात नहीं,
अब किसी सवाल अब किसी सवाल सवाल नहीं नहीं सवाल तुम्हारा सवाल तुम्हारा नहीं, तुम पत्रकार हो थोड़ी देर के लिए, मैं जवाब दे रहा हूँ, सवाल तुम्हारा जवाब मेरा। तुम कह रहे हो कि यहाँ पे हत्या, यहाँ पे भी सवर्ण, यहाँ पे भी सब ऊंची जात के हैं। एक बात बताइए, देश में जब अन्याय अत्याचार होगा, कोई बलात्कार करेगा, बेरोजगारों में लाठियाँ बरसाई जाएंगी और बलात्कार करने वाले को जब फूलमाला से स्वागत होगा, मिठाइयाँ बांटी जाएंगी, तो क्या करेंगे लोग?
तो अब उसी के लिए तो ओबीसी महासभा आगे आई है ना कि लोगों के समझ में तो आ जाए।
हम्म क्यों नेताजी, ये सही सही बात है ना?
नहीं लोग
अभी आपके मतलब मध्य प्रदेश छतरपुर में भी जो बलात्कार के आरोपी थी, कौन से महाराज, पता नहीं कौन कौन से महाराज आ जाते हैं, अभी पच्चीस लवलेश तिवारी, उनको रिहा कर दिया गया है।
नहीं, यही तो अंधा कानून है।
हम्म
आप इसी नज़रिए से तो देखिए कानून चल कैसे रहा है।
हम्म
कहने के लिए कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास।
हम्म
मुझे ये बताइए, सबका साथ सबका विकास क्या ऐसे ही होता है? एक एक कौम पे अत्याचार हो, उनकी महिलाओं को प्रताड़ित किया जाए, उनके साथ अन्याय किया जाए, रेप किए जाए, छेड़खानी की जाए और अपराधी को खुलेआम सांड की तरह छोड़ दिया जाए, तो ये न्याय कहाँ का है? सबका साथ सबका विकास कहाँ रहा फिर?
नहीं नहीं तो सर इसमें गलती तो मुझे लगता है कि हम लोगों की है। वो कहाँ जाते हैं, वो तो एक जगह बैठ के प्रवचन देते हैं, हम अपनी महिलाओं को भेजते हैं खुद शोषण कराने के लिए।
देखिए देखिए ये आप गलत बात कह रहे हो। इस देश में कानून के तहत महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण है और फुल आज़ादी है घूमने की।
हम्म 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 नहीं नहीं
ऐसा नहीं है क्या मतलब महिलाएं जाएंगी तो क्या
नहीं नहीं मैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाहर बाहर निकाल, जो उनका एक अड्डा है, जो गुफा वाले, जैसे अभी आप हिस्ट्री में जाइए, आसाराम और नयन राम रहीम नयन कौन कौन, तो नयन कितने आसाराम अभी ये सामने नहीं आ पाए हैं।
ये क्या है, इन्होंने संस्थाएं बना रखी हैं।
हम्म
ये संस्थाएं भ्रमित करके लोगों को इकट्ठा करके और वोट बैंक बनाते हैं और हम लोगों को गुमराह करके लूटते हैं और धर्म के जाल में फंसा के मतलब भटकाते हैं हम हम लोगों को, जा ताकि ये पढ़ ना सकें, लिख ना सकें और अपने हक ना मांगने मांग पाएँ।
हम्म तो शक्ति भी तो है, ईश्वर से भी तो मिलना जरूरी है।
तो वो निकल के जेल में से क्यों नहीं निकल पाए?
जब उनके जब पंडित जी के पास नहीं जाएंगे क्या?
मुझे ये बताइए,
अजी क्या कह रहे हैं,
नहीं तो वो जेल में से निकल क्यों नहीं पाए?
क्यों?
जब जेल में चले गए आसाराम, ईश्वर शक्ति है, रात रामपाल महाराज ले लो, आसाराम ले लो, राम रहीम तो चलो जबरदस्ती करा दी जमानत, तो जेल में से बाहर क्यों नहीं?
हम्म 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 हम्म
अब क्यों बेल की बार बार डाल रहे? शक्ति की क्या जरूरत? ईश्वरी शक्ति है तो बेल की क्या जरूरत?
बड़ा सवाल है।
नहीं बेल क्या जरूरत, आप बताओ। और सुनो, इनका बुलडोजर जाति देख के चल रहा है।
हम्म हम्म
और बता रहा हूँ, मध्य प्रदेश में पहले घटना हुई, नहीं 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 सुनो तो सही, मध्य प्रदेश में जब अभी कुछ दिन पहले, एक डेढ़ साल पहले कुछ पथरा हुआ था, जो कुछ निकला है, एक बच्चे के दोनों हाथ कटे, दोनों हाथ कटे वाला पत्थर फेंक देगा?
अब तो ट्रैक्टर भी चलने लगा सोशल मीडिया पे। हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
आप फेंक बताओ। एक आदमी छः महीना पहले मर गया, मरा हुआ आदमी पत्थर फेंक देगा?
हम्म
उसका घर गिरा दिया, चलो गिरा दिया। उत्तर प्रदेश में चौराहे चौराहे पर फोटो लगा दी, वहाँ रेप करा, रेप के समर्थन वहीं बगल में गांव में वहाँ पंचायत हो रही उनके समर्थन में, तो पुलिस के सामने हो रहा है ना, तो उनके घर क्यों नहीं गिराए, उनके फोटो क्यों नहीं लगवाए गए?
तो हम्म
जहां राजस्थान में उस लड़के को एक सौ इकतीस साल बाद जो घटना हुई, जो अम्बेडकर बाबा साहब के साथ हुई, जिस तालाब में वो पानी लोग पी सकते थे, उनका कुत्ता उसमें नहा सकता था, बाबा साहब मटका नहीं भर सकते थे वहाँ वहाँ पे उन्होंने उन जालौर में वो लड़के के साथ वही घटना करी सेम, उसको पानी नहीं पीने दिया। अमृत था क्या उस मटके में? नहीं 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 अमृत दे दिया था क्या उनमें, मंथन हुआ था, तो उसके घर पे क्यों नहीं घटना, वो उसके घर पे क्यों नहीं बुलडोजर चला?
क्या पता आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है तो हो सकता है
और और सुनो, ग्यारह वहाँ फ्री कर दिए बिल्किस बानो वाले, उनकी लड़की उसके सामने मार दी गई, पटक पटक के सात मारे गए, संस्कार उनमें।
वो ये ये हाँ हम्म नहीं तो वो तो संस्कारी थे ना, संस्कारी थे,
और ओबीसी समाज का तो उसे उसके घर पे चला दो ना, नहीं उसके घर के उसके घर पे बुलडोजर चला दो, उनके घर पे मत चलाओ।
पढ़े पढ़े लिखे ही नहीं है वो तो, पढ़े लिखे संस्कारी लोग हैं।
तुम्हारे लिए लीटर, तुम अपने लिए किलो से नापोगे, हमारे लिए लीटर से नापोगे, हैं?
हम्म
एक सौ तेरह ग्राम खा जाओगे हमारा, ऐसे ही खा जाओगे? नहीं, लोगों को बेवकूफ़ समझ रखा। इसीलिए ये समाज इकट्ठा हुआ, ओबीसी समाज, इसीलिए S C S T O B C बहुजन जो मूल निवासी है वही प्रताड़ित किए जा रहे हैं। और उनने
लेकिन लेकिन सबसे बड़ी विडम्बना तो ये कि मूल निवासी अपने आप को मूल निवासी समझ कहाँ रहा है।
नहीं समझ गया, समझ गया, टेंशन मत लो।
किरार छत्री हो गए, लोधी छत्री, नरवरिया छत्री, गुर्जर छत्री, यादव छत्री।
आप सुनो, अभी चार चार सितंबर यहाँ तो यहाँ तो दो सौ लोगों की अनुमति थी, यहाँ तो अभी तुम्हें दिख जाएगा चार सितंबर आ जाना मध्य प्रदेश बंडा सागर में, चार सितंबर आपको देख लेना, आप देख लेना, आप गिनती देखना।
मैं हम्म चार ये चार सितंबर मैं अभी साथ में ही चलूंगा सुबह, ठीक है।
और ये प्रीतम सिंह लोधी अभी आए हैं यहाँ, टीकमगढ़ में हुई, किशोर में कितनी बड़ी संख्या में बहुजन इकट्ठे हुए, आप देख लेना, ईंट से ईंट बजा देगा बहुजन, शांतिपूर्वक कर रहा है, लोट लाठी बजवाई, जो जो वो भिंड में जो लोग जो बलात्कार के विरोध में उन्होंने जो प्रोटेस्ट किया था उन पर लाठियां बजवाई गई मामा ने, मामा का दो हज़ार तेईस में खत्म खेल।
हम्म अच्छा हम्म तो ये इस मतलब तमाम रूप से जो उनके जो कथावाचक होते हैं, अभी प्रीतम लोधी जी, अब मैंने सोशल मीडिया पे बताया था कि मतलब आ, ये अपशब्द बोले हैं, मैंने वो अब वायरल ऑडियो भी सुना था, इस पर क्या कहना चाहें?
नहीं, गलती हम लोगों की है। अच्छा अच्छा, क्या आप सद है, आप बताओ, कथावाचक नहीं बन सकते हो क्या?
हैं?
एक ही एक ही धर्म का आदमी या मौलाना हमारे में, हमारे आपके मौलाना ने कभी जात सुनी है? आपने कोई मौलाना का नाम सुना होगा?
मैं तो हाँ,
नहीं, आपको इतनी जानकारी नहीं है, मैं बता रहा हूँ। हमारे यहाँ भी मौलाना है। अगर एक ही जात के लोग निकाह पढ़ाएंगे या वो पंडित ब्याह पढ़ाएंगे तो दूसरी जात वाले नहीं पढ़ा सकते क्या? बघेल नहीं पढ़ सकता है?
तो पढ़ना लिखना आना तो चाहिए ना।
गीता भागवत या या गीता भागवत या कुरान या निकाह मुसलमान में से नहीं कर सकता या बघेल नहीं कर सकते या पाल नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना।
वो कहावत हमारे यहाँ पे कहावत है।
जब भागवत रामायण भागवत करने में डेढ़ लाख रुपया मिल रहा है, मसाज भी कर रहे हैं लोग, उनकी सेवा कर रहे हैं, गलती हमारे समाज की है।
हम्म
अब लोग पढ़ रहे, अभी उनने बोला प्रीतम सिंह लोधी ने एक करोड़ रोजगार ऐसे ही मिल जाएगा, छः महीना पढ़ लो, एक साल पढ़ लो, एक करोड़ रोजगार ऐसे ही मिल जाएगा, करते रहो अपना काम,
हम्म भाई साहब जरा धीरे बोलो, देशद्रोही का केस ना ठोक दें, मुस्लिम हो इसलिए कह रहा हूँ, ओबीसी होते तो हैं कोई दिक्कत नहीं है।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, वो चल रहा है, वो चल रहा है, वो चल रहा है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, वो चल रहा है, शुरू से ही चल रहा है।
अच्छा अच्छा,
अब सब समाज इकट्ठा हो रहा है, बहुजन S C S T O B C नहीं लग रहा।
अब अब डर नहीं लगता?
वो मर गए कितने लोग? अरे अब्दुल हमीद कौन थे?
हाँ हम्म
अब्दुल हमीद कौन थे? वो भी मुस्लिम थे, वो तो पाकिस्तान में उन्हें चढ़ा दी जाके, चढ़ाई ना, अपना वो ले गए पूरा टैंक उनने घुसा दिया ना।
अच्छा हम्म
आप नाम इनके सुन लो, इंडिया गेट पे कितने नाम लिखे हैं, पढ़ लेना एक से लेके लास्ट तक, कितने मुसलमान हैं कितने इनके हैं देख लेना। S C S T O B C के ही लोग हैं ना। आज़ादी में उनका आज़ादी में उनका भाग रहा, तो शुरू से लेके जब रहे हैं तो आज साथ नहीं रह सकते क्या?
चलिए चलिए धन्यवाद। और भी लोग हैं उनसे बात करते हैं। सर क्या नाम है आपका?
मेरा अनुरुद्ध बघेल है, मैं यहीं पटपड़गंज विधानसभा अध्यक्ष हूँ ओबीसी का।
जी जी हम्म
और मेरे भाई साहब भिंड से आए हैं, इनके साथ हूँ, बाकी मैं ज़्यादा।
अच्छा ठीक है। तो दर्शकों आप देख सकते हैं कि ओबीसी समाज में किस तरह से जागरूकता आई है। तमाम तरह के पाखंड और अंधविश्वास को छोड़ करके अब एक आ, मतलब सरकार से वजूद मांग कर रहे हैं कि हमें धन, धरती और संपदा में अधिकार दो, जातिगत जनगणना हो और सरकारी सेवा में भागीदारी दी जाए। इन सभी तमाम मुद्दों पर आज जंतर मंतर पर ओबीसी महासभा द्वारा प्रोटेस्ट किया गया। और आप इस पूरी खबर के बारे में क्या सोचते हैं, क्या राय रखते हैं, अपना सुझाव comment बॉक्स में ज़रूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों में शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी उन तक पहुंच सके और वो लोग भी जागरूक हों। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. नमस्कार, जय भीम।